हेलो बच्चों पिछले विडियो में हमने घन, क्यूब और घनाब क्यूबोईड को नापना सीखा इस विडियो में हम कुछ दिल्चस उदाहरणों द्वारा इसके बारे में और जानेंगे बब्बन को अपनी दुकान में बेचने के लिए कमपस बॉक्स खरीदने है कमपस बॉक्स घनाब आकार के है मैं तो केवल ये एक घन, क्यूब और एक घनाब क्यूबोईड आकार के डिब्बे लाया हूँ मैं इन दोनों डिब्बो में कितने कमपस बॉक्स ले जा पाऊंगा बबन सोचने लगा उसके पास गग्गु की दुकान से खरीदे कुछ सेंटीमीटर भुजाओं वाले घन आकार के ब्लॉक्स थे अरे वाँ मैं इन सेंटीमीटर भुजाओं वाले घन का इस्तमाल करके पहले एक कमपस बॉक्स का आयतन वॉल्यूम ढून लेता हूँ उसने कमपस बॉक्स की लंबाई चोड़ाई और उचाई नापली कमपस बॉक्स की लंबाई आठ सेंटीमीटर है इसका मतलब इस कमपस बॉक्स की लंबाई आठ घनों के बराबर है और इसकी चोड़ाई चार सेंटीमीटर है या चार घन के बराबर है कमपस बॉक्स की एक परत में उसकी लंबाई गुणा चोड़ाई या आठ गुणा चार बत्तीर घन होंगे अब अंत में कमपस बॉक्स की उचाई तीन संटीमीटर है इसका मतलब है कि ऐसी खनों की तीन परतों में कुल बत्तीर गुणा तीन या चियानवे खन होंगे तूसरे शब्दों में एक कमपस बॉक्स का आयतन वॉल्यूम चियानवे खनों के बराबर है अच्छा तो एक कमपस बॉक्स का आयतन चियानवे खनों के बराबर है अब इस घनाव आकार की डिब्बे की लंबाई है 32 सेंटीमीटर या 32 घनों की लंबाई के बराबर इसकी चोड़ाई है 30 सेंटीमीटर या 30 घनों की लंबाई के बराबर इसका मतलब इस डिब्बे की एक परत में इसकी लंबाई गुणा चोड़ाई या 32 गुणा 30 960 घन होंगे इस डिब्बे की उचाई है 10 सेंटीमीटर इसका मतलब इस डिब्बे में 10 घनों की परते होंगी इस तरह इस घनाव आकार की डिब्बे में कुल 960 गुणा 10 9600 घन होंगे दूसरे शब्दों में इस घनाव आकार की डिब्बे का आयतन वॉल्यूम 9600 घनों के बराबर है एक कंपस बॉक्स का आयतन 96 घनों के बराबर है और इस घनाव आकार की डिब्बे का आयतन है 9600 घनों के बराबर इस लिए इस डिब्बे में 9600 भाग 96 सो कंपस बॉक्स भर पाएंगे बचों अगर बब्बन के घन आकार के डिब्बे की भुजाएं 12 सेंटीमीटर की हैं तो क्या आप बता सकते हैं कि बब्बन के इस डब्बे में बब्बन कितने कंपस बॉक्स रख पाएगा आप चाहे तो विडियो को रोक कर इसका हल धून सकते हैं ये डिब्बा घन क्यूब आकार का है इसलिए इसकी पहली परत में बब्बन 12 गुणा बारा 144 घन होंगे इस डिब्बे की उचाई भी 12 सेंटीमीटर है या इस डिब्बे में 12 गणों की परते होंगी इसलिए इस डिब्बे में 144 गुणा बारा 1728 गण होंगे दूसरे शब्दों में इस घन आकार के डिब्बे का आयतन वॉल्यूम 1728 गणों के बराबर है एक कमपस बॉक्स का आयतन 96 गणों के बराबर है इसलिए इस घन आकार के डिब्बे में 1728 भाग 96 अठारा कमपस बॉक्स रख सकते हैं मैं कुल 118 कमपस बॉक्स इन दोनों डिब्बों में भर कर अपनी दुकान में बेचने के लिए ले जा सकता हूं बब्बन ने 118 कमपस बॉक्स उन डिब्बों में भर लिये और गाउं की तरफ चल पड़ा बच्चों इस वीडियो में हमने कुछ दिल्चस उदारनों द्वारा घन, क्यूब और घनाब, क्यूबोईट को नापने के बारे में सीखा अगली वीडियो में हम इस से संबंधेत कुछ गलत अवधारनाओं को देखेंगे